हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि दोस्तो यदि आप Whatsapp के डिलीट, चैट, फोटो, वीडियो, ओडियो को चुटकीयों में आप रिकवर करना चाहते हो, तो दोस्तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक बहुत ही स प्लिकेशन को ट्राई किया होगा बड़ दोस्तों काम नहीं करता है दोस्तों यदि आप से जान बुच कर डिलीट हुआ हो चाहें दोस्तों गलती से डिलीट हुआ है दोस्तों आपको कोई भी दिकत नहीं है बस दोस्तों जो मैं आपको प्रोसेस बताऊंगा ध्यान से आपक तिपके ध्यान से देखना, ध्यान से समझना और दोस्तो देखने यिवाज यदि आपको पसंद आ है तो अपने WhatsApp में अपलाई करना, यदि आपको फायधा मिले, तो दोस्तो आप लोग इस वडिटी ओको लाइक करना, कोमेंट करना, अपने प्रेंट करना, अपने फैमली पर रिकवर करके दिखाने वाला हूं दोस्तों चाहे हूं वो कितना भी साल पूराना हो डिलीट फोटो बिडियो दोस्तों वो आयेगा की नहीं आएगा और दोस्तों कैसे आएगा dwaहर है तरीका वो को बिल्कुल चैटिंग की है जैसे कि आप यहां पे देख सकते हो यहां पर फोटो भी है चैटिंग भी है और दोस्तो यहां पर बहुत धेर सारी चीज़े है जो कि मैं आपके सामने यहां पर दोस्तो डिलीट भी करूँगा और दोस्तो यहां पर आपको रीकवर भी करके दिखाने वाला ह प्रवाद से हम डिलीट फोटो वीडियो ओडियो चैट को रीकवर करने वाले हैं तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको थ्री लाइं का यानी त्री डोट का दुस्तो शेटिंग मिलता है यहाँ पर क्लिक करके सेटिंग के अंदर आने हैं इसके वाद दुस्तों आपको फोटो वीडियो चैट को वापस लेया सकते हो तो दुस्तों इसके लिए आपको मिडिया ओटो डाउनलोडेड यह जो तीनो फंसन है न मोबाइल लेटा वाइप है रोमिंग यहाँ पर दुस्तों फोटो के अंदर क्लिक होगा आपको दुस्तों सब पर यहाँ पर टिक मार है ना आपको यहाँ पर चैट के अंदर आने है चैट के अंदर आओगे तो दुस्तों यह जो सेटिंग है ना आपके फॉन के अंदर वाट्साप में दुस्तों ओप होगा आपको दुस्तों यहाँ से इसे फॉन कर लेना है जैसे कि दुस्तों इसका मतलब क्या है कि आपका जो भी कोई भी media यानि कि दूस्तो फोटो विडियो ओडियो होगा जादी दूस्तो डाउनलोड होगा तो gallery के ंंदर चला जाएगा तो दूस्तो आपको दो फायदे होंगे एक तो दूस्तो आप अपने phone को यानि कि दूस्तो किसी software की मदद से आप उसे recover कर सकते हो दूसरा दोस्तों जो मैं आपको इस वीडियो के अंदर तरीका बताने वाला हूँ वाटसप के थूपी दोस्तों आपको बिलीट चैट फोटो वीडियो को recover कर सकते हो तो दोस्तों यहाँ पे मेरा इतना process complete हुआ दो process complete हुआ आप दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ मैं simple सा दोस्तों यानि कि दोस्तों important चीज़ बताने वाला हूँ जो कि दोस्तों आपको अपने whatsapp के अंदर apply करने है जैसे कि दखिए दोस्तों कोई भी चीज है जैसे कि हम यहाँ पे software जो reality है दोस्तों जो सच्चाई है वो चीज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ ऐसा नहीं कि दोस्तों मैं आपको कोई सा भी photo video recover करके यहाँ पे chat को दिखा दूँ और आपका जब recover करो तो आये ही ना तो दोस्तों यहाँ पे जैसे कि मालो बहुत सारे जो software होते हैं जो laptop PC के लिए आते हैं तो दोस्तों वो तो काफी ज़्यादा महंगे होते हैं paid होते हैं हम यहाँ पे दोस्तों free का trick यूज करने वाले हैं तो दोस्तों free का trick है ना उसके लिए दोस्तों आपके phone में backup होना ज़रूरी है अब दोस्तों यहाँ पे मैं अपने WhatsApp के अंदर बीना backup का ही दोस्तों यहाँ से यदि कुछ delete मार दूँ तो दोस्तों recover तो होना संभाव नहीं है बट दोस्तों यहाँ पे मैं जो भी photo, video, audio, chat है चैट के अंदर आने है तो आपको यहाँ पे backup मिलेगा इससे पहले दोस्तों आपको backup करने से पहले यहाँ कुछ setting कर लेनी है जो कि दोस्तो काफी एदा important है सबसे पहले दोस्तो आपको यहाँ पे जो भी backup करोगे न include video भी कर दोगे यानि कि दोस्तो यदि आप का video delete हो गया है वो भी recover करोगे तो दोस्तो नहीं आएगा यदि include videos नहीं होगा और backup using cellular आप करना और यहाँ पे दोस्तो क्लिक करके आप यहाँ से दोस्तो अपने phone के अंदर जो Gmail होता है नो दोस्तो WhatsApp के अंदर एक यहाँ पर Gmail fit कर लेणा आपको option मिलेगा क्लिक करनेगा इसके बाद दोस्तो यहाँ पे जब भी दोस्तो आपको यहाँ पे बैक अप करना है जब भी दोस्तो आपको यहाँ पर डेली पर क्लिक रखना है देली पर ध्यान से देखना दोस्तो आपको डेली पर क्लिक रखना है यहाँ पर क्योंकि दोस्तो यह मेरा सीम है जो मेरा फोन मैं दोस्तो रोमिंग में यूज करता हूँ इसलिए दोस्तो जब मैं back up करता हूँ तो दोस्तो यह जो back up होता है रात को 2 बजे होता है दोस्तो मुझे instant के instant अभी करना है तो नहीं होगा इसके लिए दोस्तो मुझे only when I tap back up पे click करके दोस्तो back up करना होगा दोस्तो आप यहाँ पे daily पे click रखना ध्यान से यहाँ पे समझेना कि दोस्तो आपको daily पे click रखना है और दोस्तो पर डेटा जैसे कि दोस्तो यहाँ पे कोई सब यही फोटो वीडियो चैट अगर record करना है तो दोस्तो यहाँ आपने कहीं से भी दोस्तो यही कोई भी photo वीडियो चैट audio कुछ भी receive पिया तुरण दोस्तो आपको यहां पे आके back up यहां से यहां पे daily पे दोस्तो करके और आपको यहां पे डेली पे नहीं दोस्तो यहां पे hourly पकरके यहां पे आना यहां पे और दोस्तो यहां पे daily या फिर दोस्तो आप only when I tap back up पे click करके दोस्तो instant के instant आके आपको दोस्तो यहां से back पर कर लेना है अब दोस्तों जो भी माल लो माल लो दोस्तों आप अभी यहां पर लिया और दोस्तों कुछ टाइम फ्रिएड होता है जिसके बीच में दोस्तों यदि आपका data डिलीट होता है नो दोस्तों सारे data तो आजाएंगे नइ कुछ data वो होते हैं जैसे कि मालो आपके रात को दो बज़े ये update यानि कि दोस्तों ये backup लेगा उसके बीच में दोस्तों जो दीन से सुबह से लेके आपका रात दो बज़े से पहले के बीच का यह दी वो backup नहीं हुआ data और दोस्तों डिलीट होगा तो दोस्तों तो recover नहीं होगा तो इसलिए दोस्तों मैंने बताया कि आप यहां पर जब भी कोई message वगएरा photo वगएरा receive करो आपको यहां पर only when I tap backup पे click करके और दोस्तों यहां पर आके जैसे मैंने कोई दिकत नहीं है बड़ जीन है जो सही जनकारी चाहिए एक्चुल में जो real की कैसे whatsapp के थ्रू डिलीट photo video chat को वापस ले आते हैं और दोस्तों कैसे नहीं आता है वो देखना है तो अच्छे से यहां पर ध्यान से समयना देखना तो यहां से आपको live दोस्तों यह जितने भी photo video है ना दोस्तों मैं यहां पर इस chat को जाके दोस्तों यहां पर more पर जाके और सारा का सारा दोस्तों यहां से clear chat कर देता हूं यहां पर दोस्तों clear कर देता हूं यहां पर आप अब डिस्तो में आपके सामने यहां से रिकवर करने वाला हूँ तो सबसे पहले दोस्तो आपको अपने WhatsApp को यहां से अनिस्टोल करना है तो दोस्तो मैं यहां पर अनिस्टोल नहीं करूंगा मैं app info के अंदर जाके सारा data वगेरा clear कर दूहां कि दोस्तों मुझे फिर से download करना पड़ेगा आप चाहूं तो uninstall भी कर सकते हो या फिर दोस्तों मैं जिस प्रगार से कर रहा हूं आप यहां से भी दोस्तों clear storage और clear कैशे पे क्लिक कर गें दुस्तों आप यहां से भी कर सकते हो अब यहां पे दुस्तों जब भी मैं अपने व meillä सब्छek करूए कुछ बhö dad दोस्तों आपको यहां पर ing पर क्लिक करना है, आपने जिस वाट सब से जिस नमबर से वाट सब चलाया है, और जो भी आपका डेटा डिलीट हुआ है, वही दोस्तो आप यहां पर इहां पर डालके, और आपको यहां पर next पर खिलिक करके, ध्यान सा इस टेप देखना, अगर थोड़ भी यहां पर गलत कर होगे तो दोस्तों आपका सांड डेटा यहां सरीक्त और नहीं होगा क्योंकि दूस्तों यहाँ पर भहुत सारे लोग मिष्टेक करते हैं यहाँ पर दूस्तों मैंने अपने लो मीश्टेक कर दिया है बट दोस्तों यहां पर मैं two step verification वो on किया हूँ ताकि what's up मेरा कोई hack वहरा ना कर सके तो दोस्तों मैं फटाफट से यहां पर अपने इस phone को दोस्तों यहां पर verify करने वाद यहां पर open कर लेता हूँ जो कि देख सकतों मैंने वो number डाल दिये जो कि दोस्तों यह verify कर रहा है और successfully धूरिफाइव भी होगया है आप देखिए दециए दुस्तों यहां पर contactzier media दोस्तों आपको यहां पर not now पे कभी भी क्लिक नहीं करना है आपको दूस्तों continue पे klik करना है यादरी सही सही यदि आपका data actual में आपको recover करना है, आपको continue पिक करने, allow पिक करने है, इसके ekiघट करने है, इसके वाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पर looking far wake up, यहाँ पर दोस्तों यहाँ यह आपका backup एवलेवल होगा, तो दोस्तों, तो आपको दुस्तो यहां पर पर कुछ समय लगेगा तीन मिनट के आसपास यहां पर जो जीमेल है जहां पर बैक अप हुआ है पुछी सेकेंड में देखिए दूस्तो आपका यह जो डेटा है ना रीकोवर हो रहा है और जैसी रीकोवर कम्प्लीट हो जाएगा उसके बाद दोस्तो मैं आपको यहां पर लाइफ टूप दिखाऊंगा और आपको यहां पर दिखाऊंगा कैसे मेरे फोटो वीडियो चैट जो भी यह वो रीकोवर हो चुका है देख सकते हो कि दोस्तो देख सकते हो कि इंटलाइज हो रहा है आपके सामने दोस्तों कुछी सेकेंड में सारा डेटा यहां पे रिकवर हो जाएगा तो आप यहां पे इस वीडियो को अभी स्कित मत करना सारा पूरा प्रोसेस अच्छे सद्ध्यान से देख लेना समझ लेना और दोस्तों यहां पे आप दोस्तों मैं दोस्तों यहां पे टू MUSIC ऑला जो फेरिफीकसन डाला हो ना दोस्तों यहां पे डालके कमझे फिर से ओपेन करना पड़ेगा तो मैं वेरिफाई को और यहां पीन Time truth है और रीकावर हो चुका हैं तो दोस्तों आप लोगा ओर हवाहों में ना पढ़े जो सही चीजे ह одно दोस्तों वुट्साप का फोटो विडियो डीलीट चैट्री रिकावर कैसे होता है बीना बैक अप किये दुस्तो कभी भी रीकवर नहीं होगा अगर दुस्तो बीना बैक अप कर रीकवर करना चाहते हो तो दुस्तो उसके लिए आपको लैप्टप PC की जरूत पड़ेगी और दुस्तो बहुत सारे सोफ्ट्वेर होते हैं जो कि पेड होते हैं आप दुस्तो गूगल पर सर्च कर सकते हो उनके बारे में जो कि दुस्तो पैसे लएंगे और बट हाँ दुस्तो आप वहाँ से अपनी डेटा को दुस्तो सुरक्षित रीकवर कर सकते हो तो आई उप कि दुस्तो जो मैंने आप लोगों को इस विडियो का अंदर जयंकारी दिए है वो दुस्तो अच्छे से समय में आगया होगा पसंद आया होगा तो दुस्तो आप लोगों इस व्डियो को लाईक कोमेंट से और सबस्क्राइब जहाँकरना इसी तरह की वीडि उसको देखने के लिए